कि दोस्तों काना रिजे नातना आपको स्वागत है आज हम देखेंगे इस प्रकार का टी टेबल या साइड टेबल बोलने इसको यह बनाना हम देखेंगे और इसमें यह टॉप हमको बनाना है और यह हमने मार्केट से रेडी यह आप बनाने के लिए हमने इंडियेफ पा बॉड लिया सत्राइन बोड लिया आप इसको आपको बनाना ही आपके उपर डिपेंड करता है अभी हमने 16 वी 16 का लिया है आप चाहिए इसा एठारा का बनाए जेसा कस्टूमर की नीड है या जेसा हमको बनाना है उस प्रकार से हम बना सकते है तो देखते है इस पर हम पहले करेंगे प्राइमर करना देखता है उसके बाद अगला प्राइमर करने के लिए हमने एम्टी रेजिन आट या और हाटनर यूज किया है इसका रेश्व रिता है इसका रेश्व बहता है तु इस-टू बनकर रेता है यह हमारी जैपूर ब्रांच का केमिकल है एक प्रांच हमारी जैपूर में है और यह ब्राइज तो आप चाहें तो जैपूर जोइन कर सकते हैं आप चाहें तो हमारे बोपाल ब्रांच में जोइन कर सकते हैं इसको तीन से चार मिनट अच्छे से आपको मिक्स करना है इसके बाद ही आप इसका यूज करें अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है अच्छे से आपको मिक्स कर सकते हैं हुआ है कर दिया हैं अबी यह मार्रा प्राइमर लगवक दो गंटे लेगा शोफने में तो अब 12 गंटे के लिए अम इसको शूफने देते हैं तो गंटे के बाद व 이제 पर अगला प्रूसेश करेंगे तो हमारा प्राइमर शूफ के तयार हो गया है अब हम इस पर ब्रेस्पोट करेंगे तो देखते हैं आगे ब्रेस्पोट केसे करना कि बितर सेखते हैं?? कि बितर सकत्तों आगे जरोगी कैसाउ। हाग पाग तो मौस्की कि अब दल 270 अबaden हुआ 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 है हम दो पर बैस कोट कर दिया है जो उसके बाद ये छह लगबाग 6-7 गंटे सुखने के लिए लेगा अभी हम इसको 6-7 गंटे सुखाएंगे तोस्टों अभी ये बन के तयार हो गया हमारा इस परकार का टेबल टॉप और या टी टेबल होले है इसको बनाने के बाद ये हम रख कर देंगे और यह हमारा कंप्ली प्रोड़क्त इसमें बहुत सारे प्रोड़क्त रॉड़क्त बनाना बताते हैं और सीखिए अपना खुद का बिजिस चालू कीजिए यह भी आप इस प्रकार के प्रोड़क्ट हमसे खरीदना चाहे तो आप हमसे हमारे वाट्सप नमर के कॉंटेक्ट कर सकते हैं यदि आप इस प्रकार की टेबले बनाते हों घर पर यदि आपनी दिन में तीन टेबले भी बनाई तो आप दो से धाय जार रुपे आराम से कमा सकते हैं तो आईए सीखिए बनाईए अपना खुद का बिजिस चालू कीजिए और घर से ही हम इनको बना के मार्केट में बहुत